कि अब्रीवन वेलकम बेक टू मिथला श्यार्म कूकिंग एंड टिप्स तो आज मैं आप सभी को अलू के फायदे के बारे में बताऊंगी कि अलू का सेवन करने से क्या-क्या फायदे होते हैं वीडियो शुरू करने से बिले कहना चाहूंगी अगर जो आप सभी को जानकारि करें को वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें जाधस ज्याधा सेयर करें अगर जो पहली बाइब विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब करके वेल एगन को प्रेस कर दें ताकि जब भी कोई निव जानकारियों को वीडियो अप्लोड करोंगी उसका प्रेस्पूलर को अच्छा रखने में मदद करते हैं इसमें बिटामिन C, मैगनिसियं और बिटामिन B6 रहता है सबसे अच्छी बात है कि इसमें सोडियों की मात्रा बहुत कम होती है जिस वज़ा से हाट को हेल्दी बनाए रखने में मदद मिलती है अलू की गिंती एक स्वाधिष्ट और पॉष्टिक खादे पदार्थ में की जाती है यहना सिर्फ पेट भरने का काम कर सकता है बल्कि इसमें मौजूद आउसधिय गुण सारेरिक तकलीखों को भी दूर करने में मददगार सावित हो सकता है आलू ब्लड सिर्कुलेशन की सुधार करने के साथ सरीर में तरल पदार्थ को बनाए रखने में भी मौतभून भूमिका निभाता है इसके अलावा आलू तवच्छा बाल और आँखों के लिए भी लापकारी होता है खिर्दय स्वष्थ के लिए आलू का बसेंवन करना फायदे मन सावित हो सकता है आलू केलिस्ट्रॉल फ्री होता है आलू बिटामिन बी और सी के अलावा लिूटिन और जैक्स्थिन जैसे केरोटनाइट्स से भी सम्रिद होता है जो हिर्दय को स्वस्त रखने में महत्पुन भूमिका निभा सकता है आलू बोटेशियम से सम्रिद होता है जो रक्त चाप को नियंतरित करने का काम कर सकता है आलू का सेवन तनाव की कारण होने वाले हाई बलड प्रेसर को भी कम करने का काम करता है इसके अलावा आलू फाइबर से भी भरपूर होता है वहीं फाइबर रक्त चाप से पिडित मरी में हाइपरडेंजन के प्रभाव को भी कम करने में कारगर साबित है आलू में हड्डियों के लिए सबसे जरूरी पोशक तत्व कैल्सियम भी पाया जाता है हड्डियों के विकास और मजबूती के लिए कैल्सियम आहम भूमिका निभाता है कैल्सियम की कमी से आस्टियोपोर कर सकता है आलू में मौझूद मैगनीसियम की मात्रा हड़ियों के संरतिनात्मक विकास में मदद कर सकता है आलू को बिटामिन सी का अहम सुरूत माना गया है बिटामिन सी का उपयोग कैंसर थेरेपी के लिए किया जाता है आलू में मौझूद फ्लोयनाइट्स, एंटियोक्सिडेंट और विटामिन A जैसे जेकस्थीन और कैरेटीन मौझूद होते हैं जो कई प्रकार के कैंसर से बचा सकते हैं आलू के गूण पाचन तंत्र को स्वस्त रखने के लिए भी देखे जा सकते हैं आलू हाइबर से समरिद होता है जो पेट से जुड़ी समस्याओं पर प्रभावी रूप से काम कर सकता है या पाचन को बढ़ावा दे सकता है और कब चीज़े से समस्याओं को दूर करने का काम करता है साथी इसमें मौझूद कार्भोहेड्रेट्स भी आहर को पचाने में मददगार माने जाते हैं इसके अलावा बिटामिन बी समू के नियासीन कत्तु भी सम्रिद होता है नियासीन पाचन तंत्र को नियंत्रित करने का काम कर सकता है इतना ही नहीं आलू एक स्टार चीफ कार्भोहेड्रेट है ये आसानी से पच जाता है और तुरंद एनरजी देता है किडिनी स्टोन को बाहर निकालने में भी आलू के फायदे देखे जा सकते हैं आलू पोटैसेम का अच्छा स्रोथ है और पोटैसेम की मदद से पत्री को भी ठीक किया जा सकता है इसके अलवा आलू में मौझूद फाइबर भी किडिनी स्टोन को बाहर निकालने में मदद कर सकता है आलो बिटामिन सी से सम्रिध होता है जो सरीर में बिटामिन सी की कमी को पूरा करता है डायरिया की स्थिती में भी आलो फायदेमन साबित हो सकता है दरसल आलो में जिंक जैसी हो सकता तो होते हैं आलो सोडियम और पोटेसियम से भी भरपूर होता है जो प्रभावी एलक्ट्रोलाइट है ये डायरिया के दवरान सरीर में तरल को नियंतरित करने का काम कर सकता है अंतरिक सेहत के साथ सथ आलो तवचा के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है बढ़ती उम्र के साथ सथ कई समस्याएं अपने ही सामने आत जाती हैं जिसमें की जूरियां भी एक हैं इन्हें हटाने के लिए आलो मददगार सा भी थो सकता है दरसल आलो बिटमिन सी से समरिद होता है ये जूरियों को हटा कर एजिंग के प्रभाव को कम कर सकता है तवचा पर काले धपों से निजात पाने के लिए भी आलो को इस्तिमाल में ला सकते हैं दरसल आलो बिटमिन सी से भरपूर होता है वहीं बिटमिन सी तवचा की रंगत में सुधार कर डार्क स्पोर्ट को कम करने में मदद कर सकता है छिलके वाले आलू को ब्लेंडर से ब्लेंड करें, पेस्ट को अपने चेहरे पे लगाएं और हलके हाथों से करीब पांच मिनट तक मालिस करें फिर अपने चेहरे को साफ और ठंडे पानी से धुएं, बेहतर प्रेणाम के लिए इसे रोज प्रयोग कर सकते हैं सन्बन जैसे इस्थितियों के लिए भी आलू फायदे मन्द होता है तो आई होप कि आप सभी को आलू के बारे में दी होई जानकारी अच्छी लगेगी जानकारी अच्छी लगे तो अपना फिड़ बैक कोमेंट सेक्शन में लिख करके हमसे से शेयर करें तो चले आज के लिए नहीं फिर मिलती हैं कुछ और जानकारी के साथ